हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा आपका वेलकम है plant physiology के ये पहले लेक्चर में। और हमने जो चैप्टर लिया है वो है ट्रांसपोर्ट इन प्लांट। हमारी जो एक हैबिट है एनसीईआरटी पढ़ने की, उस हैबिट को और ज़्यादा डेवलप करेंगे इस लेक्चर में और आपको एनसीईआरटी की उन डीप लाइनों से आपको रूबरू कराएंगे, आपको एक एक बात समझाएंगे एनसीईआरटी की और आपको plant physiology टॉपिक से प्यार हो जाएगा। कुछ ऐसी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएंगी इस लेक्चर में, स्पेशली आपको diffusion, simple diffusion, facilitated diffusion, active transport, ऐसे कॉन्सेप्ट्स में एकदम मास्टर बनाया जाएगा, जहां पर आपको सेल से रिलेटेड चीज़ें पढ़ने में बहुत हेल्प मिलने वाली है। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं अपना first topic transport in plant में, जिसमें हम लोग बेटा, अ, टाइप ऑफ ट्रांसपोर्ट की अब बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बेटा, अ, फर्स्ट लेक्चर। और ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में सबसे पहले, अ, मैं आपको बेटा इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ, अ, अपने टॉपिक से इस चैप्टर में कि मैं क्या टॉपिक आपको पढ़ाऊंगा इस चैप्टर में। ध्यान से देखिए। अ, सबसे पहले मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, कैसे ट्रांसपोर्ट होगा, short distance plant water relation में पढ़ेंगे water potential, long distance transport में हम लोग वाटर, मिनरल, अ, फ्लोएम के ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड बेसिक बातें करेंगे, प्लांट के ट्रांसपोर्ट में ट्रांसपिरेशन, फिर मिनरल का ट्रांसपोर्ट पढ़ेंगे और लास्ट में फ्लोएम का ट्रांसपोर्ट। चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ज़्यादा डिटेल्स हैं, एनसीईआरटी की डीप लाइनें हैं और मैं तरुण कुमार आपका एजुकेटर, आपका गाइड, ये सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। स्टार्ट करते हैं बेटा, आ, अपने टॉपिक से। सबसे पहले, आ, चैप्टर का basic introduction. Clear? Basic introduction का मीनिंग ये है बेटा, चैप्टर का नाम है ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स। तो सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि प्लांट में किन चीज़ों का ट्रांसपोर्ट होता है, मींस कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनका हमारे पास प्लांट में ट्रांसपोर्ट होता है। क्लियर? उससे पहले बेटा हम, हम इस चैप्टर का एक ओवरव्यू आपको दिखाएंगे कि कैसे मैं मूव करूंगा। तो बेसिक इंट्रोडक्शन में सबसे पहले मैं क्या पढ़ने वाला हूं बेटा, सबसे पहले मैं पढ़ने वाला हूं, अ, एक मैकेनिज्म, एक, एक, एक तरीका short distance transport का। क्लियर? क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं, उनका पहले हम short distance transport पढ़ेंगे, फिर हम बात करेंगे चीजों के लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट की, है ना। और फिर हम फाइनली बेटा लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट से हम मूव कर जाएंगे एक ऐसे टॉपिक जो पानी के ट्रांसपोर्ट को लेकर एक प्रिंसिपल फॉर्म करते हैं, उस पर हम लोग मूव कर जाएंगे। क्लियर है? और फिर फाइनली हम ट्रांसपोर्ट पढ़ेंगे जाइलम और फ्लोएम से। तो अपने इस कॉन्सेप्ट को लेकर जाते हैं फर्स्ट टॉपिक पर, जिस पे हम लोग बात करने वाले हैं बेटा कि प्लांट में किन चीजों का ट्रांसपोर्ट होता है। क्लियर? प्लांट में किन चीजों का ट्रांसपोर्ट होता है इसकी बात कर लेते हैं। तो ये तो सबको पता है बेटा, प्लांट में सबसे पहले पानी का ट्रांसपोर्ट होता है ना, वाटर का तो ट्रांसपोर्ट होता ही है। क्लियर? आप ये भी जानते हैं कि मिनरल का भी ट्रांसपोर्ट होता है, पर एक नई चीज सीखिए बेटा, मिनरल का जो ट्रांसपोर्ट है, मिनरल उन्हें मिनरल बोलते क्यों हैं? क्योंकि सॉइल से ले रहे हैं। तो मिनरल का ट्रांसपोर्ट दो फॉर्म में पॉसिबल है। जैसे मैं नाइट्रोजन की बात करूं, नाइट्रोजन जो है बेटा हमारे पास, उसका दो फॉर्म में ट्रांसपोर्ट पॉसिबल है। एक फॉर्म है ऑर्गेनिक, एक फॉर्म क्या है बेटा? ऑर्गेनिक, और दूसरी फॉर्म है इनऑर्गेनिक। अब ये ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक क्या है? किसी भी मिनरल को हम ऑर्गेनिक फॉर्म में ले जाना चाहें तो वो उसकी वो फॉर्म होगी जो प्लांट ने बनाई है, और इनऑर्गेनिक फॉर्म वो होगी जो उसने सॉइल में ली है। तो कई बार प्लांट क्या करता है, रूट के अंदर मिनरल को लेकर उसको कुछ चीज में कन्वर्ट कर देता है। फॉर एग्जाम्पल, नाइट्रोजन की ऑर्गेनिक फॉर्म, फॉर्म का मतलब है अमीनो एसिड्स। तो अमीनो एसिड्स नाइट्रोजन की ऑर्गेनिक फॉर्म है, ऑर्गेनिक फॉर्म है। तो रूट में ये बन जाते हैं और इनका ऊपर ट्रांसपोर्ट होता है। तो इसे हम कहते हैं नाइट्रोजन की ऑर्गेनिक फॉर्म। नाइट्रोजन की इनऑर्गेनिक फॉर्म है NO3 minus. क्लियर? तो आप ये समझिए कि मिनरल का ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों फॉर्म में ट्रांसपोर्ट हो सकता है। तीसरी चीज बेटा, हम फूड का ट्रांसपोर्ट करते हैं और हम फूड को मेनली मानते हैं कार्बोहाइड्रेट, और कार्बोहाइड्रेट में हम बात करते हैं सुक्रोज की, है ना। हम किसकी बात कर रहे हैं? सुक्रोज की बेटा, है ना, सुक्रोज की। और सुक्रोज डेफिनेटली ऑर्गेनिक है। क्लियर? सुक्रोज हमारे पास 12 कार्बन की शुगर है और वो डेफिनेटली क्या है? ऑर्गेनिक है। क्लियर? अब अगर आपसे मैं पूछूं क्या कुछ और है ट्रांसपोर्ट करने के लिए, तो आप कहेंगे शायद नहीं, और मैं बता रहा हूं एक चीज और है बेटा, ट्रांसपोर्ट करते हैं हम लोग हार्मोन्स का, क्योंकि प्लांट में बनने वाले बहुत सारे हार्मोन्स का point of synthesis and point of use is far apart, so there is need of some transport. जरूरत है ट्रांसपोर्ट करने की इन चीजों की। तो ये चार चीजें हैं जिनका ट्रांसपोर्ट प्लांट में होता है, प्लांट में होता है। जब हम ये चीज समझ जाते हैं कि इन चीजों का ट्रांसपोर्ट होता है, तो दिमाग में एक चीज आती है बेटा, हमारा माइंड स्ट्राइक करता है इस बात को लेकर कि इनकी डायरेक्शंस क्या है, क्या डायरेक्शन है हमारे पास इन चीजों की ट्रांसपोर्ट की। मतलब जैसे हमने बात की पानी का ट्रांसपोर्ट, मिनरल का ट्रांसपोर्ट, फूड का ट्रांसपोर्ट, हार्मोन का ट्रांसपोर्ट। तो टॉपिक जो अब डील कर रहे हैं इस बात पर कहेंगे डायरेक्शन क्या है ना, डायरेक्शन क्या है, जैसे हमारी लाइफ की डायरेक्शन क्या है, क्लियर है ना। तो हम कहेंगे डायरेक्शन क्या है। तो हम ये कहते हैं बेटा, हम ये समझते हैं कि पानी जो है, पानी का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, ट्रांसपोर्ट होता है only through xylem, transported by only through xylem. तो पानी का ट्रांसपोर्ट तो सिर्फ जाइलम से होता है। अगर सिर्फ जाइलम से होगा तो आप एक चीज याद रखो बेटा, मैं अगर कोई प्लांट ड्रॉ करता हूं ऐसे, मैं अगर कोई प्लांट ड्रॉ कर लेता हूं, ध्यान से देखें, मैं कोई ऐसे प्लांट ड्रॉ कर लेता हूं, उसकी लीफ है, ये स्टेम है और ये रूट है। आप ये ध्यान रखिए, इसके अंदर ऐसे जाइलम के पाइप है, है ना, इस तरीके से जाइलम एक पाइप है, ठीक है। जाइलम का ट्रांसपोर्ट हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है, और मैं कह रहा हूं पानी जो है हमेशा जाइलम से ट्रांसपोर्ट होता है। तो इसका मतलब वाटर का भी ट्रांसपोर्ट कैसा हो गया, यूनिडायरेक्शनल हो गया। डायरेक्शन को लेके NEET 2019 में क्वेश्चंस आए थे, है ना, क्लियर, सही है। 2019 में अच्छे क्वेश्चन आए थे। तो यूनिडायरेक्शनल हमने वर्ड बोल दिया पानी को लेके, because it is occurring with the help of water, है ना। सेकंड हम बात कर सकते हैं मिनरल की। सेकंड हम बात कर सकते हैं मिनरल, ध्यान से सुनना, मिनरल, मिनरल बेटा आपका अगर देखो नॉर्मली क्या होता है, मिनरल रूट से आता है, तो रूट से जब वो आता है तो पानी के साथ मूव करता है। तो मिनरल की जो डायरेक्शन है अगर जाइलम से होगी, इफ अकर थ्रू जाइलम, अगर कैसे होगी, जाइलम से होगी, तो उसको हम कहेंगे बेटा यूनिडायरेक्शनल। उसको हम क्या नाम दे रहे हैं, यूनिडायरेक्शनल नाम दे रहे हैं अगर जाइलम से होगी। लेकिन हमें बेटा ये भी समझना है कि कई बार क्या होता है, ये ओल्ड लीफ है, ठीक है, यहां पर ये ओल्ड लीफ है, ठीक है, या हम ये बोल सकते हैं बेटा, हम ये बोल सकते हैं कि एक ऐसा सीजन होता है जिसमें लीफ गिर जाते हैं। ध्यान से सुनना बेटा, मान लो आपके पास ये स्टेम है, ये स्टेम है, ठीक है, और ये हमारे पास रूट वगैरह है, ये रूट है और ये स्टेम है, अभी इस पे कोई लीफ नहीं है, ठीक है। तो हम ये समझ रहे हैं, एक मिनट रुकना बेटा, हम मिनरल के ट्रांसपोर्ट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जरा लीफ से ही बता देते हैं इसे। देखिए हम ये कर रहे हैं बेटा यहाँ पर कि जैसे मैंने ये लीफ है मेरे पास, ये ओल्ड लीफ है, ठीक है, ये ओल्ड लीफ है और ये मेरे पास यंग लीफ है। ठीक है, होता क्या है बेटा, होता ये है कि कुछ मिनरल ऐसे होते हैं जो कई बार जब सॉइल से नहीं ऊपर आते, मान लो सोडियम सॉइल से ऊपर नहीं आया, वो ओल्ड लीफ से यंग में मूव कर जाता है। तो आपको दिमाग में ये बिठाना है कि मिनरल का ट्रांसपोर्ट अगर जाइलम से होगा तो it has to be unidirectional, लेकिन वो ट्रांसपोर्ट हमारा किससे भी हो सकता है, फ्लोएम से भी हो सकता है। तो अगर वो फ्लोएम से होता है तो कैसे होगा, ओल्ड लीफ से हमारे पास यंग लीफ की तरफ जाएगा, ऐसा हो सकता है। तो ऐसे ट्रांसपोर्ट को मैं क्या बोल सकता हूं, मैं कह सकता हूं it can be multi directional, क्योंकि यंग लीफ कहीं भी हो सकती है, तो किसी भी डायरेक्शन में ये जा सकता है। समझ आ गया? तो पानी यूनिडायरेक्शनल है, mineral can be multi directional और बाई डायरेक्शनल अगर वो फ्लोएम से होगा, पर अगर वो जाइलम से होगा तो क्या बोलोगे आप, यूनिडायरेक्शनल। तो डायरेक्शंस बड़ी इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी ने पढ़ाया है इसको और हमें आना चाहिए। तीसरी चीज जो ट्रांसपोर्ट होती है, थर्ड क्या था याद करिए, थर्ड वॉज फूड। और फूड किसकी फॉर्म में, सुक्रोज। सबसे पहले ये समझिए बेटा, सबसे पहले फूड की नॉर्मल डायरेक्शन समझिए। What is normal direction of food, what is normal direction of food, है ना, नॉर्मल डायरेक्शन ऑफ फूड क्या है। मेरे पास ये लीफ है जिसे आप मैच्योर लीफ कह रहे हो, और यहां पर मेरे पास रूट है। तो नॉर्मल डायरेक्शन है बेटा, ध्यान से सुनेंगे, लीफ जब फूड बनाती है तो उसके पास तीन ऑप्शन होते हैं। फर्स्ट, खुद रेस्पिरेशन करना। सेकंड ऑप्शन है कि वो उस खाने को, उस पार्ट को भेजे जो अपना फूड नहीं बनाता। इसका मतलब लीफ से फूड जो है हमारे पास किस में आता है, नॉर्मली रूट में आता है। देखो लीफ ने क्या किया, फूड जो बनाया पहले खुद के लिए यूज किया जिसे हम कहेंगे रेस्पिरेशन की, उसके बाद उस फूड को उस पार्ट पर भेजा जिसे हम रूट कह रहे हैं, क्योंकि रूट अपना फूड नहीं बना रहा, और एक्स्ट्रा होगा तो उसको हम वहां भेज देंगे जिसे आप फ्रूट कह रहे हो। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, खुद यूज करोगे, फिर उस पार्ट को भेजोगे जो नहीं बनाता। अब और एक्स्ट्रा अगर खाना है तो उस पार्ट को भेजो जो खाने को स्टोर कर सकता है, जैसे कि हमारे पास फ्रूट है, ये खाने को स्टोर कर सकता है। समझ लो इस बात को। तो ये हो गई नॉर्मल डायरेक्शन, है ना, नॉर्मल डायरेक्शन है। तो यहां भी बेटा मैं कह सकता हूं ये ऊपर भी जा सकता है, नीचे, यहां भी ये बाई डायरेक्शनल है, है ना, बाई डायरेक्शनल बोल सकते हैं। ध्यान से सुनेंगे बेटा। अब हम ये कह रहे हैं कि ठीक है बाई डायरेक्शनल बोल रहे हैं, एक टाइम ऐसा होता है जिसमें प्लांट पर कोई लीफ नहीं है ना, लीफ फॉल हो चुकी है, ये रूट है और अभी मेरे पास ऑटम का टाइम है, और या हम बोल सकते हैं अर्ली स्प्रिंग है। अर्ली स्प्रिंग का मतलब अभी लीफ नहीं बनी है, अर्ली स्प्रिंग है बेटा, है ना, अर्ली स्प्रिंग है। तो यहाँ पर आपको ये दिखेगा, आपको ये दिखेगा कि कई बार क्या होता है, जो रूट में खाना स्टोर होता है वो वापसी ऊपर जाता है लीफ बनवाने के लिए अर्ली स्प्रिंग में। तो फूड की डायरेक्शनल डायरेक्शन है वो ऊपर से नीचे हो सकती है, नीचे से ऊपर हो सकती है, डिपेंडिंग ऑन कंडीशन। एनसीईआरटी लिखती है कि इन सम कंडीशंस, और ये कंडीशंस कौन सी हैं, in some conditions food can be remobilised. कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिसमें फूड जो है उसको रीमोबिलाइज्ड कर सकते हैं। व्हाट इज रीमोबिलाइज्ड? उसको मूव कर सकते हैं जरूरत पड़ने पर, है ना, फूड को मूव कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट बात समझ में आ रही है कि हम डायरेक्शंस की बात कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद बेटा हम लोग और डायरेक्शन देख सकते हैं, ध्यान से सुनेंगे, और हम डायरेक्शंस देख सकते हैं। फोर्थ है हमारे पास हार्मोन, हार्मोन है ना। हार्मोन में एनसीईआरटी ने ऑक्सिन का एग्जाम्पल दिया है और उसमें उसने स्टेम बनाकर बोला है कि ऑक्सिन जो है वो कैसे मूव करता है, ध्यान से देखेंगे, ये रूट है, क्लियर। ऑक्सिन कैसे मूव करता है, ऊपर से नीचे की तरफ ऐसे, और नीचे से ऊपर की तरफ, मींस यहाँ टिप पर बनता है, दैट इज शूट टिप, तो शूट टिप पर वो मूव करता है डाउनवर्ड और रूट टिप पर वो मूव करता है अपवर्ड, है ना। तो ये रूट टिप है, उस पर वो मूव करता है अपवर्ड, और ये शूट टिप है, इस पे मूव करता है डाउनवर्ड, है ना। ऐसा कुछ होता है। इसके लिए एनसीईआरटी ने लिखा है पोलर ट्रांसपोर्ट। तो बहुत सारे हार्मोन्स हैं जिनकी अलग-अलग डायरेक्शन में ट्रांसपोर्ट हो सकता है। नॉर्मली हार्मोन्स जाइलम से ट्रांसपोर्ट नहीं होते क्योंकि वो सीधे ऊपर ले जाएगा, तो उसको फ्लोएम से भी जाना पड़ सकता है, ठीक है, क्लियर, और सिंपल डिफ्यूजन से भी। तो डायरेक्शन को लेके आप सिर्फ एक वर्ड याद कर रहे हैं जो ऑक्सिन को लेके बोला है उसने, पोलर ट्रांसपोर्ट। तो ये तो डायरेक्शन हो गया। तो हमने क्या सीखा, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। हमने सीखा बेटा क्या, हमने सीखा व्हाट टू ट्रांसपोर्ट, किसका ट्रांसपोर्ट करना है। फिर हमने सीखा उसकी डायरेक्शंस, है ना, डायरेक्शंस। हमने क्या सीखा बेटा, डायरेक्शंस सीखी कि कैसे करोगे, अब हम बात करेंगे कि मैकेनिज्म क्या है, डायरेक्शन तो देख ली हमने, मैकेनिज्म्स क्या है इनकी बात करने वाले हैं, है ना, इनकी बात करने वाले हैं, ठीक है। तो मैकेनिज्म क्या है ध्यान से सुन लो और कैसे करेंगे वो भी समझ लो। देखो, हम जब ट्रांसपोर्ट के मैकेनिज्म की बात करते हैं, किसका ट्रांसपोर्ट करना है, फूड का, वाटर का, मिनरल का, इन चारों का, हार्मोन्स का, तो हमारे पास दो तरह के मैकेनिज्म काम करते हैं। एक मैकेनिज्म को मैं कहता हूं short distance transport. Short distance transport का अगर आप मीनिंग समझ सको, मान लो ये सेल है, आपको सेल से सेल में चीज मूव करनी है, दैट इज शॉर्ट डिस्टेंस, है ना, that is short distance. Long distance transport का मतलब ये है बेटा, देखो जरा, आपने ये लीफ बना दी, इसमें ये स्टोमेटा है, ठीक है, ये लीफ बना दी, इसमें ये स्टोमेटा है, ये इसकी रूट है। तो what is meaning of long distance transport, ध्यान से सुनेंगे। पानी रूट में एंटर किया और वो लीफ तक पहुंचा, मतलब ये देख रहे हैं पॉइंट ऑफ एंट्री है, वाटर की पॉइंट ऑफ एंट्री है, है ना, और पॉइंट ऑफ एंट्री और ये पॉइंट ऑफ यूज है, यहाँ ट्रांसपिरेशन हो रही है, पॉइंट ऑफ यूज है। अगर इन दोनों में बहुत डिस्टेंस है, क्लियर, मीटर्स में डिस्टेंस है, तो इसे हम क्या बोल रहे हैं, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट। तो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट के लिए मुझे क्या चाहिए, पाइप चाहिए। तो रिक्वायर जाइलम एंड फ्लोएम, मुझे जाइलम और फ्लोएम चाहिए। तो what is long distance transport? Food यहां बन के नीचे रूट में आ रहा है, पानी रूट से लीफ तक जा रहा है, that is long distance transport, ज्यादा दूरी का ट्रांसपोर्ट। और सुनो ध्यान से बेटा, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट के लिए जाइलम और फ्लोएम काम करता है, समझो इस बात को। और उसके लिए हम टर्म यूज करते हैं ट्रांसलोकेशन। तो कुछ लोगों को लगता है ट्रांसलोकेशन सिर्फ जाइलम के लिए नहीं, फ्लोएम के लिए। तो translocation is, it is long distance transport, long distance transport किसका, ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड, ठीक है, किसके through, food and water, mineral भी, वो भी इंक्लूड कर लो, किसके थ्रू हम लिख रहे हैं, by phloem and xylem. Phloem से फूड, जाइलम से वाटर एंड मिनरल। इसके लिए हम वर्ड यूज कर रहे हैं ट्रांसलोकेशन, है ना, ट्रांसलोकेशन। क्लियर। तो हमने क्या पढ़ा है, मैकेनिज्म ऑफ ट्रांसपोर्ट दो तरीके से हो सकता है। एक शॉर्ट डिस्टेंस, इसकी इस लेक्चर में बात करनी है, अभी इसकी डिटेल पढ़नी बाकी है। लॉन्ग डिस्टेंस को इंट्रोड्यूस कर दिया, क्या मतलब, चीज यहां एंटर कर रही है, यहां तक पहुंच रही है, दैट इज लॉन्ग डिस्टेंस ना, that is actually long distance, ज्यादा दूरी का। प्लांट की हाइट होती है 100 मीटर, 100-100 मीटर तक प्लांट में पानी चढ़ाना है हमें, 80 मीटर चढ़ाना है, 10 मीटर चढ़ाना है, that is long distance transport. Clear. उसमें कौन काम करेगा, जाइलम और फ्लोएम में से कोई भी काम कर सकता है, that is long distance transport. Clear.
अब हम वापसी आएंगे शॉर्ट डिस्टेंस पे, क्योंकि ये लेक्चर डेडिकेटेड है इस शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट की मैकेनिज्म। क्लियर है? ठीक है, कैसे होगा इसकी बात करेंगे। क्लियर? एक बार जरा देख लेते हैं शॉर्ट डिस्टेंस के मैकेनिज्म को, देखिए ध्यान से। मान लो ये सेल बना हुआ है हमारे पास, कोई सेल्स हैं। शॉर्ट डिस्टेंस का मीनिंग समझना। शॉर्ट डिस्टेंस का मतलब है किसी सेल से कोई केमिकल बाहर चला जाए, कोई भी चीज बाहर चली जाए, इवन गैस वगैरह। क्लियर? कोई चीज अंदर आ जाए, एक सेल से दूसरे सेल में चली जाए और विद इन सेल मूव कर रही हो, ऐसे। शॉर्ट डिस्टेंस का मीनिंग समझ लो। मीनिंग क्या है बेटा शॉर्ट डिस्टेंस का? मीनिंग है, देख रहे हैं, सेल से बाहर आना, सेल के अंदर। हम लिखते हैं कोई भी चीज की एंट्री और एग्जिट फ्रॉम सेल और इन सेल, जो भी चीज लिख लो। दूसरी बात, लॉ, हम शॉर्ट डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, मतलब बता रहे हैं। दूसरा, सेल टू सेल चला जाए, सेल से सेल जुड़ा हुआ है ना, cell to cell movement is short distance. Third बेटा, शॉर्ट डिस्टेंस का मतलब है, देख रहे हो, इसी सेल के अंदर चीज को यहां से यहां तक जाना है, है ना, तो हम लिखेंगे within cell movement, within cell movement, that is short distance transport. और हम पढ़ेंगे, देखो ये तो शॉर्ट डिस्टेंस का मीनिंग है, कैसे होगा, है ना, लेकिन बेटा हम ये जान रहे हैं ये कैसे होगा, ये तो मीनिंग था, ये तो मीनिंग है, क्लियर, ये इस तरीके से होगा, लेकिन इसके मतलब इसको कराने के तरीके क्या हैं, तो जो मेथड्स हैं शॉर्ट डिस्टेंस के वो चार हैं और वो हम अब डिटेल में पढ़ेंगे। फर्स्ट मेथड है हमारे पास diffusion, which is also known as, also known as simple diffusion. इसका एक और नाम है सिंपल डिफ्यूजन, ये नाम और है। सेकंड मेथड है बेटा फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। फैसिलिटेटेड का मतलब, फैसिलिटेटेड का मतलब कोई हेल्प करे इसमें। कौन हेल्प करने वाला है? चैनल हेल्प करेंगे। फैसिलिटेटेड, फैसिलिटेटेड का मतलब होता है फैसिलिटेट करना, मदद करना, है ना। थर्ड हम पढ़ने वाले हैं active transport, clear, active transport, इसकी बात करेंगे। और फोर्थ हम क्या पढ़ेंगे बेटा? फोर्थ हम पढ़ेंगे साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग। तो कॉन्सेप्ट बनाओ फिर से एक बार, फिर से एक बार कॉन्सेप्ट बनाओ बेटा, है ना। कॉन्सेप्ट क्या बनाया आपने? आपने ये बनाया कि शॉर्ट डिस्टेंस का मतलब एंट्री एग्जिट, है ना, किसी सेल में जाना, किसी से बाहर आना। दूसरा, एक सेल से दूसरे सेल में जाना। तीसरा हम बोल रहे हैं विद इन सेल, सेल के अंदर कोई चीज मूव कर रही है, देख रहे हो यहां पर, यहां से यहां चलेगी, within cell movement, that is short distance transport. कराने के चार method, simple diffusion, facilitated diffusion, active transport and साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग। अब मुझे इन्हें डिटेल में पढ़ना है, यही आपके कॉन्सेप्ट बनाएंगे। सेल वाले चैप्टर में भी है ये, आपके बहुत स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट बनाएंगे बहुत सारी चीजों के लिए। क्लियर? और हम आ गए किस पे, सिंपल डिफ्यूजन पे। ये कुछ लाइंस एनसीईआरटी की हैं जो बच्चे कई बार कहते हैं दे रखा है कि नहीं दे रखा, तो आप देख सकते हैं। हम शॉर्ट डिस्टेंस का मतलब देखिए, एक सेल से दूसरे सेल में, है ना, समझ रहे हैं, क्लियर, सेम डायरेक्शन, समझ रहे हैं, तो एक सेल से दूसरे सेल में जाना, क्लियर, क्लियर। हाँ, दूसरा हम कह रहे हैं बेटा देखो इसमें क्या है हमारे पास, हम यही समझ रहे हैं यहाँ पर आ, जो शॉर्ट डिस्टेंस है एक सेल से दूसरे सेल में जाना, एंट्री एग्जिट, इन सबको कह रहे हैं। क्लियर। दूसरा हम यहाँ पर देख सकते हैं बेटा, आप देखो movement of substance, we need to define what kind of movement we are talking about, ठीक है, और किन चीजों की मूवमेंट कर रहे हैं। जैसे हम शॉर्ट डिस्टेंस बोल रहे हैं कि लॉन्ग डिस्टेंस बोल रहे हैं, और किन चीजों का मतलब, चार चीजों की करी ना हमने। क्लियर, ये चीज समझ आ रहा है? देखो लिख रहा है वाटर, मिनरल, ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट मतलब खाना, फूड, और प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स मतलब हार्मोन, है ना, ये चीज समझ आ रहा है। और शॉर्ट डिस्टेंस के क्या तरीके बताए, diffusion, cytoplasmic streaming, active transport, ठीक है, और फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन भी है। लॉन्ग डिस्टेंस के लिए क्या बोलते हैं, ट्रांसलोकेशन। क्लियर, ये चीज समझ आ रहा है। और देख रहे हैं ये ऑर्गेनिक और मिनरल अगर जाइलम से जाएगा, क्लियर, सही है, ये देख रहे हैं ऑर्गेनिक और मिनरल का मल्टी डायरेक्शनल हो सकता है, और जाइलम से कैसा होगा, यूनिट, तो डायरेक्शंस भी तो गिवन है एनसीईआरटी में। क्लियर, तो मैं ये कह रहा हूं कि आप एनसीईआरटी पढ़े, एकदम डीप लाइनें दे रखी हैं इनके बारे में, ठीक है। हम सबसे पहला टॉपिक आज सीख रहे हैं इस पे, शॉर्ट डिस्टेंस पे, that is simple diffusion. Now what is simple diffusion, ध्यान से देखें बेटा। सबसे पहले तो आप ये समझो कि सिंपल डिफ्यूजन वही है जो आप केमिस्ट्री में पढ़ते हो, अलग नहीं है। सिंपल डिफ्यूजन का मतलब ये है कि मेरे पास यहाँ मॉलिक्यूल्स हैं जिनकी हाई कंसंट्रेशन है, देख रहे हैं यहाँ पर कंसंट्रेशन कैसी है, हाई, कम एरिया में ज्यादा है। यहाँ मेरे पास क्या है, लो कंसंट्रेशन है। अब मेरी बात सुनना ध्यान से, सिंपल डिफ्यूजन क्या होता है, ये देखो मॉलिक्यूल ये इधर भी जाएगा, फिर ये इधर आ गया, ऐसे रैंडम मूव कर रहा है, ये भी रैंडम मूव कर रहा है, ऐसे इधर इधर जा रहा है, लेकिन नेट मूवमेंट इधर हो जाएगी। समझो ये सारे मॉलिक्यूल्स रैंडम मूव कर रहे हैं, क्योंकि इधर ज्यादा मॉलिक्यूल है तो नेट मूवमेंट किधर होगी, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन। तो what is simple diffusion, first feature क्या है बेटा, ये रैंडम है। रैंडम का मतलब ये ये इधर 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 ऐसे मूव कर रहे हैं, लेकिन नेट मूवमेंट कहां होगी, हाई कंसंट्रेशन से लो, है ना, हाई कंसंट्रेशन से लो। मेरी बात सुनना ध्यान से, हाई कंसंट्रेशन मतलब ज्यादा मॉलिक्यूल, लो कंसंट्रेशन ये। अगर मूवमेंट इधर होती है तो इसे हम कहते हैं अलोंग कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। और यही मूवमेंट अगर ऐसे होती है तो अगेंस्ट कहते हैं। तो जरा सिंपल डिफ्यूजन समझते हैं होता क्या है। सिंपल डिफ्यूजन का मतलब हमारे पास ये गैस और वाटर में होता है, मॉलिक्यूल्स रैंडम मोशन में होते हैं, नेट मूवमेंट हाई कंसंट्रेशन से लो की तरफ होती है। तो सिंपल डिफ्यूजन इज बेसिकली हमारे पास जो है किसके लिए होता है, हम लिख रहे हैं occur for, occur for water and gas, इनके लिए होता है। फिर हम बात करते हैं इनके फीचर की। सिंपल डिफ्यूजन का फीचर क्या है, ध्यान से सुनना बेटा। सिंपल डिफ्यूजन का फीचर है, एनसीईआरटी बोलती भी है, ये प्रोसेस रैंडम है। रैंडम समझ में आता है, क्योंकि मॉलिक्यूल्स की ऑर्डर्ड मूवमेंट नहीं है, ऐसा नहीं सीधा यहां आ रहा है, ये तो रैंडम मूव कर रहा है, पर नेट मूवमेंट इधर हो रही है। तो पहला फीचर हमने लिखा रैंडम। दूसरा फीचर ये लिखा बेटा, देखो आप एक चीज समझो, ये कभी इधर जाएगा कभी इधर जाएगा, फाइनली यहां पहुंचेगा, इसमें टाइम लगेगा, तो हम कहेंगे प्रोसेस स्लो है, इसमें एनर्जी नहीं लगेगी क्योंकि एनर्जी नहीं लग रही है, not require any external energy, कोई बाहर से एनर्जी नहीं देनी पड़ रही, ये मॉलिक्यूल्स की रैंडम मोशन है, एक्सटर्नल एनर्जी नहीं दे रहे, इसलिए हम क्या बोलेंगे, ये प्रोसेस पैसिव है। पैसिव समझ रहे हैं, पैसिव मतलब एनर्जी नहीं लगेगी। पैसिव और एक्टिव में फर्क होता है, एक्टिव मतलब एनर्जी, पैसिव मतलब एनर्जी नहीं लगेगी। तो हमने बोला ये प्रोसेस रैंडम है, ये प्रोसेस स्लो है, इसको एनर्जी नहीं चाहिए, इसको एनर्जी नहीं चाहिए बेटा, not require any external energy. और ये कहां होता है, हम लिख सकते हैं इस बात को, occur, occur from high concentration to low concentration. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हाई से लो की तरफ होने का मतलब होता है along, along concentration gradient. What is gradient? अंतर, यहां ज्यादा यहां कम, this difference is known as gradient. मान लो यहां 100 है, यहां 20 है, डिफरेंस इज 80, तो this difference is known as gradient. इस डिफरेंस को हम ग्रेडियंट बोलते हैं। तो हाई कंसंट्रेशन से लो जाना है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, ग्रेडियंट बोलते हैं। क्लियर हो गई बात? तो हमने फीचर बोला। एक बहुत अच्छी लाइन एनसीईआरटी में लिखी है कि not depend on system, not depend on system, on system in which it is occurring. मतलब क्या हुआ इस बात का, मान लो ये जो हो रहा है ये बीकर में हो रहा है, ठीक है, सेम मीडियम में पानी है, ऐसा ही सिस्टम मेरे पास मान लो लिविंग सेल ले लेता, सेम कंसंट्रेशन, ये ग्लूकोज होता इधर नहीं होता, तो ये फर्क नहीं पड़ेगा कि ये बीकर में हो रहा है कि लिविंग सेल में हो रहा है, दोनों में सेम रेट से होगा। समझ लो इस बात को, ये फर्क नहीं पड़ेगा कि ये बीकर में हो रहा है कि हमारे पास लिविंग सेल में, अगर बीच का मीडियम सेम है और ये मॉलिक्यूल्स की कंसंट्रेशन सेम है, मींस यहां पर मान लो हमारे पास 2000 मॉलिक्यूल है, यहां पर 100 है, तो ये डिफरेंस अगर आपका यहां है और यही डिफरेंस आपको सेम मॉलिक्यूल्स का लिविंग सेल में मिल जाए तो इसका फर्क इस पर नहीं पड़ता। क्लियर हो गई बात? दैट इज सिंपल डिफ्यूजन, सही है। और एक चीज एनसीईआरटी लिखती है बेटा इस बात में कि बेसिकली, ध्यान से सुने, basically it, it occur in solid, ये सॉलिड में हो जाता है, मतलब ये सॉलिड में हो सकता है, नॉट फॉर सॉलिड, मतलब सॉलिड का नहीं, नॉट ऑफ सॉलिड हम लिख सकते हैं। हम ये कहना चाह रहे हैं कि कोई सॉलिड चीज डिफ्यूज नहीं करती, डिफ्यूजन सिर्फ गैस और लिक्विड का होता है, पर किसी सॉलिड सरफेस पे, जैसे मान लो मैं कोई सॉलिड सरफेस बना लूं, किसी सॉलिड सरफेस में डिफ्यूजन हो जाएगा। क्लियर है? डिफ्यूजन हमारे पास, डिफ्यूजन हमारे पास किसका हो सकता है? गैसेस और लिक्विड का हो सकता है। सॉलिड डिफ्यूज नहीं करते, पर किसी सॉलिड चीज में जैसे गैस डिफ्यूज कर सकती है सॉलिड सरफेस में। तो ये हमारे पास क्या हुआ, ये हमारे पास बेटा फीचर हो गया किसका, सिंपल डिफ्यूजन का। आप देख सकते हैं ये कुछ फीचर्स हैं सिंपल डिफ्यूजन के। अब सवाल ये है कि ऐसे क्या फैक्टर्स हैं जो इसको अफेक्ट कर सकते हैं ना, कोई कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करेंगे। तो हम ये लिखेंगे बेटा, फैक्टर्स में हम ये लिखेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट, कितना अंतर है, है ना। आप देखो मान लो यहां क्या है, यहां ज्यादा मॉलिक्यूल है, यहां कम है। से हम एग्जांपल ले लेते हैं, यहां पर मान लो मेरे पास 20 मॉलिक्यूल है, यहां 3 है। अभी मान लो यहां मैं, अभी तो बराबर हो गए, अगर मान लो 20 और 3 है तो जितना ये डिफरेंस होगा उस डिफरेंस को ग्रेडियंट कहते हैं। जितना ज्यादा डिफरेंस होगा उतनी ज्यादा स्पीड फास्ट होगी। जैसे जैसे मॉलिक्यूल मूव करते जाएंगे वैसे वैसे स्पीड भी क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी। दूसरा बेटा ये डिपेंड करता है टेम्परेचर पर, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा टेम्परेचर के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा प्रेशर के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, प्रेशर ग्रेडियंट के।
इसके भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। यहाँ प्रेशर ज्यादा, यहाँ कम, मूव कर जाएगा। क्लियर हो गई बात बेटा? प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। और हम लिख सकते हैं बेटा, हम लिख सकते हैं कि साइज ऑफ मॉलिक्यूल, है ना, साइज ऑफ मॉलिक्यूल इसका इन्वर्सली होगा, मींस छोटे साइज का फास्ट सिंपल डिफ्यूजन। क्लियर? ये कुछ हम मतलब पैरामीटर्स बता रहे हैं जिन पर सिंपल डिफ्यूजन, अ, डिपेंड करती है। अब सवाल ये उठ रहा है कि इसको इस चैप्टर में पढ़ क्यों रहे हैं, why we are studying simple diffusion here, यहाँ सिंपल डिफ्यूजन पढ़ ही क्यों रहे हैं, है ना। ऐसा क्या है कि हमें जरूरत पड़ गई सिंपल डिफ्यूजन को यहाँ पढ़ने की? सुनना ध्यान से, मतलब हम रियल में सिंपल डिफ्यूजन की सिग्निफिकेंस जानना चाह रहे हैं। इस चैप्टर के थ्रू हम सिग्निफिकेंस जानना चाह रहे हैं, ठीक है। ये कहाँ यूज होता है, या हम लिख सकते हैं इसकी, हम इसका यूज लिख सकते हैं, use in plant cell, animal cell, जहां भी। एक जनरल सी बात बता रहा है प्लांट और एनिमल सेल में कहाँ यूज होगा। सबसे पहला यूज है बेटा, सबसे पहला यूज है कि गैसेस की मूवमेंट, गैसेस की जो मूवमेंट है it occur only by simple diffusion. एक बहुत अच्छी चीज बताता हूं, ध्यान से सुनना, आपको समझ आएगी बात। मैं अगर आपसे पूछूं, ध्यान से सुनो, मैं आपसे पूछूं कि, अ, जो CO2 है, ध्यान से सुनना, या मैं आपसे पूछूं ऑक्सीजन की हाईएस्ट कंसंट्रेशन कहां है, जैसे मैं आपको कहूं ये लीफ है, ये लीफ है, ठीक है, लीफ में से ऑक्सीजन बाहर आ रही है, O2 बाहर आ रही है, तो जरा ये समझो O2 बाहर आने का मतलब अंदर कंसंट्रेशन ज्यादा थी तभी बाहर आ रहा है, बाहर। क्लियर? अब ये आ कहां से रही है? ये आ रही है क्लोरोप्लास्ट से, और क्लोरोप्लास्ट में भी एक स्ट्रक्चर होता है थाइलाकॉइड, वहां से आ रही है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि गैसेस हमेशा क्या फॉलो करती हैं मूवमेंट के लिए, कि कहां उसका अमाउंट ज्यादा है, कम की तरफ जाती है। तो मैं ये कह रहा हूं बेटा, क्लोरोप्लास्ट के अंदर ऑक्सीजन बनती है, तो जहां कोई गैस बनेगी वहां उसकी कंसंट्रेशन ज्यादा होगी। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं ये, ये, ये पॉइंट है एक, यहां पर से वो गैस बन रही है तो यहां हाईएस्ट कंसंट्रेशन होगी, जैसे जैसे दूर जाएंगे लो होती जाएगी। तो मेरा कहने का मीनिंग ये है कि आप ये समझिए गैसेस की मूवमेंट सिर्फ सिंपल डिफ्यूजन से होती है, चाहे ह्यूमन की बात कर लो चाहे प्लांट की। अगर ऑक्सीजन बाहर आ रही है तो लीफ के अंदर ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन हाई है as compare to outside. Outside में भी 21% होती है, पर जो लीफ का अंदर का एरिया वॉल्यूम है उसके हिसाब से वो 21% से ज्यादा होनी चाहिए, तभी वो बाहर आ रही है। क्लियर? ऐसे ही CO2 अंदर क्यों जा रही है? क्योंकि अंदर CO2 को यूज कर रहे हैं, यूज कहां कर रहे हैं? ग्लूकोज बनाने के लिए, तो वो कम हो जा रही है, तो बाहर से अंदर जा रही है। तो हम ये कह सकते हैं चाहे ह्यूमन हो चाहे कोई एनिमल हो, Only, uh, movement possible for gases is simple diffusion. तो पहला सिग्निफिकेंस समझ आ गया, क्लियर है। सेकंड बेटा, सेकंड सिग्निफिकेंस ये है कि जैसे मान लो मेरे पास ये सेल है, ये सेल है मेरे पास, इस सेल में जैसे हम बना, बनाया भी था हमने, हम कोई ये मॉलिक्यूल्स बना लेते हैं, मान लो ये ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स हैं, ये ग्लूकोज है और इसके 20 मॉलिक्यूल्स हैं, यहां पर ग्लूकोज के मान लेते हैं 5 मॉलिक्यूल्स हैं। तो ग्लूकोज जो है हमारे पास हाई कंसंट्रेशन से लो की तरफ मूव करेगा, ग्लूकोज हाई से लो की तरफ मूव करेगा। समझ रहे हो बात, इसे हाई से लो आ रहा है और हम ये समझ पा रहे हैं कि दूसरी सिग्निफिकेंस हो गई within cell movement, within cell movement, cell के अंदर चीज की मूवमेंट है ना, within cell movement is another significance of simple diffusion, clear. और थर्ड सिग्निफिकेंस बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान से देखें बेटा मैं क्या बताना चाह रहा हूं, ध्यान से देखें, यही अगले टॉपिक के लिए बेस बनाएगा आपके लिए, यही जो होगा नेक्स्ट टॉपिक देख रहे हैं उसके लिए बेस बनाएगा। ये मैं क्या बना रहा हूं, जीरो काटा खेल रहा हूं, नहीं है ना, मैं यहाँ क्या बना रहा हूं बेटा, ये लिपिड बाई लेयर बना रहा हूं। देखिए ये मैंने लिपिड बाई लेयर बना दी ना, ये लिपिड की ऐसे मेम्ब्रेन है, बाई लेयर है, ठीक है, लिपिड की बाई लेयर है। बाई लेयर मतलब प्लाज्मा मेम्ब्रेन टाइप से है ना, हमेशा याद रखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन और भी कोई मेम्ब्रेन सेल के अंदर होती है वो लिपिड की होती है, अंदर का पार्ट हाइड्रोफोबिक होता है ऐसे और बाहर ये हाइड्रोफिलिक होता है, ये हाइड्रोफिलिक है और ये जो अंदर का पार्ट है ये that is hydrophobic, hydrophobic, clear. अब मेरी बात सुनना ध्यान से, ये चीज what is lipid, water insoluble, ये चीज खुद लिपिड है और ये हमने क्या बनाई है, lipid bilayer, lipid bilayer बना दी है ना, लिपिड बाईलेयर बना दी। अब मेरी बात सुनो ध्यान से, ये लिपिड इसके आर पार ऐसे आ सकता है, सॉल्युबिलिटी होनी चाहिए बस, मतलब इसमें सॉल्युबल हो आर पार आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ बेटा कि जो लिपिड है, लिपिड मॉलिक्यूल, लिपिड मतलब fat molecule can cross plasma membrane, can cross plasma membrane by diffusion. कैसे पार कर सकता है? By diffusion. Clear है बेटा, क्लियर है? तो लिपिड तो बाय डिफ्यूजन आ जाएगा because like dissolve like, like dissolve like मतलब ऑयल में ऑयल घूमता है, घू-, मतलब डिसॉल्व होता है, ठीक है, वाटर में वाटर डिसॉल्व हो सकता है। तो लिपिड जो है वो आर पार आ सकता है किसी सेल में, मतलब ये सेल है, इस सेल के अंदर कोई लिपिड का मॉलिक्यूल डायरेक्टली अंदर आ सकता है, उसको कुछ नहीं चाहिए। लेकिन अगर मैं सोडियम लिख दूं, मैं पोटेशियम लिख दूं, मैं ग्लूकोज लिख दूं, ये सारी चीजें हाइड्रोफिलिक हैं। तो हाइड्रोफिलिक चीज को आने के लिए इसके आर पार प्रॉपर चैनल लगाने पड़ेंगे ऐसे, तब ये आ पाएंगे। क्लियर हो गई? तो lipid can cross by simple diffusion, but water soluble चीजों को आने के लिए मुझे क्या लगाने पड़ेंगे? चैनल्स। क्या लगाने पड़ेंगे? चैनल्स। इतनी इंफॉर्मेशन सिंपल डिफ्यूजन पे। आगे चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन की बात करेंगे। क्लियर? फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन की हम लोग बात करने वाले हैं। ये देख लीजिए एनसीईआरटी की लाइनें आपके सामने आ गई हैं। ठीक है, बोला था पैसिव है, ठीक है, क्लियर, शॉर्ट डिस्टेंस कर सकते हैं, क्लियर। दूसरा एनर्जी नहीं लगती, ये लिखा हुआ हमारे पास, ठीक है, क्लियर। उसके बाद हम क्या बोल रहे हैं बेटा, रैंडम, रैंडम बताया था, ठीक है, कहाँ मूव करेगा, high concentration to low concentration, slow लिखा था हमने, ये वो सारे पॉइंट लिखे हुए हैं, ठीक है। डिपेंड नहीं करता किस पे, लिविंग सिस्टम है कि नॉन लिविंग है। Diffusion is obvious in gases and liquid, but diffusion in solid rather than off solid is more likely, ठीक है, मतलब सॉलिड का डिफ्यूजन नहीं होगा, सॉलिड में डिफ्यूज हो जाएगी चीजें, ये चीज थी, ठीक है। प्लांट में देखने गैसेस मूवमेंट, ये वो सारी लाइनें हैं जो मैं आपको पढ़ा रहा था अभी। ये देखो टेम्परेचर, प्रेशर, ये सारा परमिबिलिटी ऑफ मेम्ब्रेन की बात अभी हमने जस्ट करी। अब हम एक टॉपिक पढ़ेंगे जिसे हम कहेंगे फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। ध्यान से सुनना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए मेरे पास ये बीकर है, मान लो ये बीकर है, बीकर में यहां कोई मॉलिक्यूल हाई कंसंट्रेशन में है और यहां कोई मॉलिक्यूल लो कंसंट्रेशन में है, ठीक है। तो ये यहां से यहां कैसे आएगा? सिंपल डिफ्यूजन से, ठीक है, क्लियर, ठीक है। ये मॉलिक्यूल मान लेते हैं ग्लूकोज है, पानी के अंदर है, तो ये सिंपल डिफ्यूजन से आ सकता है। मैं एक बीकर और बना देता हूं, यहां पर एक बीकर और बना देता हूं। मैंने क्या किया, इसके बीच में प्लाज्मा मेम्ब्रेन लगा दी, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन लगा दी। अब मैं इसको मूव करना चाह रहा हूं तो ये नहीं आएगा, भले ही यहां पर कंसंट्रेशन ग्रेडियंट है, मींस जैसे यहां 20 है, यहां 5 मॉलिक्यूल है, सिमिलर 20 और 5, तो डिफरेंस तो यहां भी है, लेकिन ये आ नहीं सकता क्योंकि ये मेम्ब्रेन है। ये कौन सी मेम्ब्रेन है? लिपिड की मेम्ब्रेन है, तो ये लिपिड बाईलेयर है। तो आपको ये समझ आना चाहिए, अगर कंसंट्रेशन ग्रेडियंट पहले से हो, लिपिड मेम्ब्रेन के आर पार जाने के लिए मुझे क्या चाहिए? कोई चैनल चाहिए। मुझे क्या चाहिए इसके बीच में? कोई चैनल चाहिए जिसके थ्रू ये मूव कर सके।
तो इसका मतलब ये हुआ, what is facilitated diffusion? Concentration gradient is already present, already present, पर ये चीज हाइड्रोफिलिक है, मेम्ब्रेन पार नहीं कर सकती, इसीलिए उसे चैनल दिया गया है जाने के लिए। तो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन का मतलब, फैसिलिटेटेड का मतलब होता है हेल्प करना, इसका मतलब ये हुआ हेल्प करना। तो फैसिलिटेटेड का मतलब ये हुआ हेल्प करना। कौन हेल्प कर रहा है, ध्यान से सुनो, कौन हेल्प कर रहा है बेटा हमारे पास, कौन हेल्प कर रहा है, कौन हेल्प कर रहा है हमारे पास, ये चैनल। तो चैनल जो है बेटा, चैनल हेल्प करते हैं इसमें, हेल्प इन दिस। क्लियर है ये चीज? देखो बेटा, जैसे इसने इस डायग्राम में भी दिखा दिया है आपको, ये लिपिड है, आप देखिए लिपिड सिंपल डिफ्यूजन से मूव कर सकता है because this membrane is of lipid. ये मेम्ब्रेन भी लिपिड के, लाइक डिसॉल्व लाइक। पर यहां पर आप देखो ये पानी दिखा रहा है, पानी के साथ मान लो मैं ग्लूकोज बना देता हूं, मैं सोडियम बना देता हूं, मैं पोटेशियम बना देता हूं, तो ये सारी चीजें हाइड्रोफिलिक हैं। ये क्या है? हाइड्रोफिलिक है बेटा। हाइड्रोफिलिक को जाने के लिए एक प्रोटीन के चैनल की आवश्यकता है, जरूरत है, तब ये जा पाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहां सोडियम ज्यादा था, ध्यान से सुनो बेटा, यहां सोडियम ज्यादा था, यहां कम था, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट तो था, पर जाने के लिए उसको किसकी जरूरत पड़ रही है? प्रोटीन चैनल की। तो what is facilitated diffusion? Facilitated का मतलब हो गया मदद, है ना, हेल्प। तो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, इसका मीनिंग हो गया कि एक तरीके से कंसंट्रेशन ग्रेडियंट ऑलरेडी है, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट मतलब अंतर तो पहले से है, ऑलरेडी है, क्लियर, ठीक है। बट जो मेरे पास है हाइड्रोफिलिक चीज है, हाइड्रोफिलिक जिसको मूव करना है वो क्या है? हाइड्रोफिलिक। एनसीईआरटी लिखते हैं हाइड्रोफिलिक मोइटी, मोइटी मतलब कुछ हाइड्रोफिलिक लगा हुआ है, बट हाइड्रोफिलिक सब्सटेंस को क्या चाहिए? नीड, क्या चाहिए बेटा? नीड चैनल, उसको चैनल चाहिए, चैनल टू मूव, उसको कोई चैनल चाहिए जाने के लिए, ऐसे नहीं जाएगा। तो हाइड्रोफिलिक को मैंने ये लिपिड बाइलेयर बनाई थी आपके लिए, मैं यहां पर क्लियर कट बता रहा हूं, ध्यान से सुनना इंपॉर्टेंट है बेटा, ये ध्यान से सुनना। ये मान लो आपके पास कोई सेल है, मैंने इसकी ये सेल मेम्ब्रेन है ना, सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है, ये इसकी सेल मेम्ब्रेन है जिसको मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूं यहाँ, ठीक है। तो वो सेल मेम्ब्रेन को मैंने ऐसे जूम करके दिखाया, जो लिपिड बाइलेयर है, ध्यान से देखें ये लिपिड बाइलेयर है, ऐसे लिपिड बाइलेयर का मतलब लिपिड की डबल लेयर है हमारे पास, ऐसा कुछ, ठीक है। हम इसको बना देते हैं डबल लेयर, ये बना दी हमने ऐसे, इस तरीके से बना दी है, ध्यान से देखो, इस तरीके से दिखा दिया, क्लियर है। ये लिपिड बाई लेयर बना लिया हमने, है ना, लिपिड बाई लेयर बना लिया। और इसमें हमने क्या किया, इस तरीके से हमने चैनल लगा दिए, ये चैनल है, ठीक है, इसी को जूम करके बनाया। क्लियर हो गई बात, ठीक है। तो हमने, हमारे पास क्या क्या चीज है बेटा, दिस इज बाई लेयर, किसकी, लिपिड की, lipid, and this one is channel. Channel किसके बने हैं, प्रोटीन के, ठीक। अब मेरी बात सुनो, अब ये मॉलिक्यूल मान लेते हैं लिपिड है, ये खुद लिपिड है, तो लिपिड तो ऐसे का ऐसा आर पार आ जाएगा, इसको जरूरत नहीं सिंपल डिफ्यूजन से। बट ये मान लेते हैं, ध्यान से सुने, ये मान लेते हैं मेरे पास सोडियम है, तो ये चार्ज है, ठीक, इसको मान लेते हैं ग्लूकोज है, ये दोनों हाइड्रोफिलिक हैं। हाइड्रोफिलिक वाले को जो वाटर सॉल्युबल है वो मेम्ब्रेन से ऐसे पार नहीं जा सकता, इनको किसकी जरूरत पड़ती है, प्रोटीन के चैनल की। समझ आया? तो कोई भी वाटर सॉल्युबल चीज जो होगी उसको चैनल की जरूरत पड़ती है। पानी बेटा मेम्ब्रेन से आर पार डायरेक्ट जा सकता है बाय ऑस्मोसिस, लेकिन अगर मुझे ज्यादा अमाउंट में पानी मूव करना है तो पानी के भी चैनल होते हैं जिन्हें एक्वापोरिन्स कहते हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, एक्वापोरिन्स। क्लियर हो गई बात? तो फैसिलिटेटेड का मतलब होता है मदद, हो तो डिफ्यूजन रही है पर चैनल उसके लिए मदद कर रहा है, चैनल नहीं करता तो ये मूव नहीं करता। तो आपने अगर फीचर पढ़ने हैं, अगर मैं आपसे कहूं फीचर पढ़ने हैं तो आप एक डायग्राम देखिए पहले एनसीईआरटी का कि ये कैसे काम कर रहा है। देख रहे हैं ये चैनल के थ्रू हाइड्रोफिलिक चीज मूव कर रही है, आउटर साइड से इनसाइड जा रहा है, या इसको मैं ऐसे कह सकते हैं ट्रांसपोर्ट प्रोटीन है जो इस चीज को लेकर दूसरी साइड फ्लिप कर रही है और यहां छोड़ रही है। क्लियर? तो ये चैनल या ट्रांसपोर्ट प्रोटीन बोल सकते हैं जो चीजों को एक, एक तरफ से दूसरी तरफ मूव कर रही है। क्लियर? मूव कर रही है। तो हम अगर चैनल के लिए देखें बेटा क्या फीचर बन सकते हैं फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के फीचर, ठीक है। फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, सबसे पहली बात ये किसके अक्रॉस होगा, अक्रॉस प्लाज्मा मेम्ब्रेन, मतलब प्लाज्मा मेम्ब्रेन के आर पार हो रहा है, बिना उसके नहीं होगा। आप देख रहे हैं ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन हम बना रहे हैं बेटा, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इसके आर पार कराना में ऐसे नहीं होगा। अब ये देखो ये बाई लेयर के थ्रू आया है तो ये लिपिड है, लेकिन चैनल के थ्रू आ रहा है तो क्या हो रही है, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। ये सिंपल है, ठीक है। दूसरा बेटा इसका क्या फीचर है, अब क्योंकि हो भी ये हाई कंसंट्रेशन से लो रहा है ना, ये कैसे हो रहा है, हाई कंसंट्रेशन से कैसे हो रहा है, लो कंसंट्रेशन हो रहा है। इसका मतलब ये भी कैसे हो रहा है, अलोंग कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। हाई से लो की तरफ हो रहा है, ये भी अलोंग हो रहा है, मतलब ज्यादा से कम की तरफ हो रहा है, इसीलिए ये पैसिव है बेटा, इसीलिए ये क्या है, पैसिव। पैसिव समझ में आता है, इसमें भी एनर्जी नहीं लगेगी, पैसिव, ठीक है। हाई से लो के लिए एक वर्ड यूज करते हैं, देख लो इधर बेटा, हाई से लो की तरफ आ रहा है, इसके लिए वर्ड यूज करते हैं डाउन हिल। तो ये डाउन हिल है, पैसिव है, एनर्जी नहीं लगेगी। पैसिव का मतलब एनर्जी नहीं लगेगी, हाई से लो आ रहा है, ठीक है। और ये अकर होता है किसके through, occur through, occur through बेटा किसके थ्रू हो रहा है, ये किसके थ्रू हो रहा है बताओ, अकर थ्रू चैनल। ये हो रहा है हमारे पास किसके थ्रू, चैनल के थ्रू। क्लियर हो गई बात, ये चैनल के थ्रू हो रहा है। तो ये आप देख पा रहे हो, ये चैनल के थ्रू हो रहा है ना, चैनल से जा रहा है ये, सही है, ठीक है। अब मुझे ये समझ आना चाहिए, ध्यान से सुनना बेटा, मुझे ये समझ आना चाहिए ये चैनल जो है ये इनके अपने फीचर है, उसके हिसाब से ये चीज मूव करती है। तो मुझे चैनल के बारे में समझ आना चाहिए, व्हाट इज चैनल, चैनल है क्या, इसके बारे में हम जानना चाह रहे हैं बेटा, चैनल है क्या, इसके बारे में हम जानना चाह रहे हैं, क्योंकि फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन किसके थ्रू हो रहा है, चैनल के थ्रू। तो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ध्यान से सुने बेटा, facilitated diffusion occur through channel. कैसे हो रहा है, अकर थ्रू चैनल, चैनल के थ्रू हो रहा है। जरा ये देखो, अब ध्यान से देखना बेटा, ये है मेरे पास, क्लियर, ये मेरे पास है चैनल, मान लो दिस इज चैनल, ठीक है, दिस इज लिपिड बाइलेयर, ये लिपिड की बाइलेयर है, इसमें से लिपिड मॉलिक्यूल मूव कर सकता है। जरा मैं बता देता हूं क्या-क्या चीज इसमें से मूव कर सकती है, क्लियर, ध्यान से देखना बेटा, इंपॉर्टेंट है। वो जो डायरेक्टली मूव कर सकती है, एक इसमें से आ सकती है गैसेस, गैसेस मेम्ब्रेन से इजीली आर पार मूव कर सकती है। दूसरा इसमें से मूव कर सकता है वाटर, वाटर की मूवमेंट को ऑस्मोसिस कहते हैं, उसके लिए चैनल नहीं चाहिए, मैं रिपीट कर रहा हूं, पानी के लिए चैनल नहीं चाहिए, वो डायरेक्टली मूव कर सकता है, बस उसे थोड़ा सा फोर्स चाहिए, कैसे जाएगा, पानी को चैनल नहीं चाहिए। पानी को बेटा क्या करते हैं, अगर मूव कराना है फास्ट तो उसके लिए मुझे क्या चाहिए, उसके लिए मुझे क्या चाहिए, पानी को फास्ट मूव कराने के लिए एक्वापोरिन्स चाहिए, जो हमारी किडनी में भी बनते हैं एडीएच के रिस्पॉन्स में। तीसरी चीज, मैं लिपिड का मॉलिक्यूल मूव करा सकता हूं, तो ये चीजें डायरेक्टली मूव कर सकती हैं। गैसेस का मतलब ऑक्सीजन और CO2। लेकिन मुझे हाइड्रोफिलिक चीज के लिए, जैसे कि ग्लूकोज जैसी चीज के लिए मुझे चैनल चाहिए, और ग्लूकोज हाई से लो की तरफ होगा। अब ये चैनल किसका बना है बेटा? प्रोटीन का। तो मुझे इस चैनल के फीचर सीखने हैं। क्या फीचर हैं चैनल के? फीचर ऑफ चैनल, है ना, फीचर जानने हैं किसके? चैनल के फीचर जानने हैं। सबसे पहला फीचर है कि ये बना है किसका, किस केमिकल का बना हुआ है? मेड अप ऑफ प्रोटीन है बेटा। किसका बना हुआ है? प्रोटीन का, है ना। मैं एक चीज आपको बताता हूं बेटा, चैनल प्रोटीन का बना हुआ है। It behave like some enzyme, means जैसे एंजाइम का अपना स्पेसिफिक सबस्ट्रेट होता है, ऐसे ही चैनल का अपना कोई पर्टिकुलर चीज होती है जो उसके अक्रॉस मूव करती है। ये चीज समझ आ रही है? क्लियर। तो हम क्या करेंगे, हम ये लिखेंगे बेटा कि ये किसका बना हुआ है? प्रोटीन का बना हुआ है। तो इसकी अपनी it have some property, it have some property like enzymes. कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो एंजाइम के जैसी हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे वो कौन सी हैं। एस एस आई, ऐसे याद करोगे आप, NEET के लिए भी ऐसे याद करोगे। एस का मतलब है यहां सिलेक्टिव, दूसरे एस का मतलब है सैचुरेशन, और तीसरे एस का मतलब है इनहिबिशन। तो ये तीन फीचर हैं किसके? चैनल के, क्योंकि चैनल किसकी बनी हुई है? प्रोटीन का बना हुआ है। चैनल प्रोटीन का बना हुआ है, तो that's why it show three property. First is selective, channels are selective, channels get saturated and channels can be inhibited by some inhibitor. Clear है? देखते हैं क्या मतलब है इसका, इस बात का क्या मीनिंग है, इस मीनिंग को हम देखते हैं। ठीक है, क्लियर। ये मेरे पास लिपिड बाईलेयर है बेटा, ये मेरे पास लिपिड बाईलेयर है जिसपे हमारे पास क्या लगे हुए हैं, चैनल्स लगे हुए हैं, और चीजें ऐसे मूव कर सकती है इस चैनल से इधर ऐसे। ठीक है, ठीक। सबसे पहली बात हम कहते हैं चैनल्स जो हैं वो सिलेक्टिव हैं। सिलेक्टिव का मीनिंग, अगर ये चैनल मेरे पास ग्लूकोज का है तो इससे मेरे पास सिर्फ ग्लूकोज मूव नहीं करे, मूव करेगा और कोई मूव नहीं कर सकता अगर ये ग्लूकोज का है। ऐसे एक चैनल का नाम है ग्लूट फोर, जो बायोमोलिक्यूल के हमारे पास सेकंड पेज पे मेंशन है एक टेबल में, ठीक है, क्लियर। कुछ चैनल्स होते हैं जो दो चीजों के लिए स्पेसिफिक होते हैं, मतलब ग्लूकोज के साथ साथ सेम डायरेक्शन में सोडियम जा रहा है, तो हम ये कह सकते हैं बेटा चैनल सिलेक्टिव होते हैं, मतलब ग्लूकोज और सोडियम दोनों को साथ ले जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन सिलेक्टिव है, ऐसा नहीं कि ग्लूकोज के साथ यही चैनल फिर कुछ और ले जा रहा होगा, ऐसा नहीं है। चैनल सिलेक्टिव का मीनिंग ये है कि अगर ये चैनल ग्लूकोज का है, ध्यान से सुनो बेटा, अगर ये चैनल ग्लूकोज के हैं, ये मान लो ये चैनल ग्लूकोज का है, ये वाला चैनल भी ग्लूकोज का है, यहां पर ये फ्रक्टोज है, तो ये फ्रक्टोज इसमें से नहीं जा सकता, ये ग्लूकोज ही जाएगा। तो चैनल सिलेक्टिव है लाइक एंजाइम, जैसे एंजाइम का सबस्ट्रेट होता है, ठीक है, ओनली ओनली फिक्स फिक्स हमारे पास फिक्स मॉलिक्यूल को पास करता है, ठीक है, इसको कहते हैं चैनल। क्या होते हैं? सिलेक्टिव होते हैं। ये अलग चीज है कि वही चैनल हमारे पास चीजों की मूवमेंट ऐसे कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मेरे पास इस चैनल, ये सिलेक्टिव है पर सिंगल चीज के लिए, इसे हम कहते हैं यूनिपोर्ट। यूनिपोर्ट सिंगल चीज मूव करेगी। कई बार क्या होता है बेटा, कुछ चैनल ऐसे होते हैं जो दो चीजों की मूवमेंट करते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में और सेम डायरेक्शन में, इन्हें कहते हैं को ट्रांसपोर्ट। को ट्रांसपोर्ट का मतलब है दो चीज मूव करती है। उसकी फर्स्ट टाइप है एंटीपोर्ट, अपोजिट डायरेक्शन, क्लियर। अब ये चैनल जिसके लिए होगा उन्हीं की अपोजिट होगी, ये सिलेक्टिव है। अब देखो मैं क्या कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं बेटा इसमें ऐसा हो सकता है कि इधर की तरफ मेरे पास S C O three minus जाए और इधर की तरफ मेरे पास सी एल माइनस जाए, इसे हम क्लोराइड शिफ्ट कहते थे। ऐसा चैनल मेरे पास आरबीसी में होता है। आरबीसी में ऐसा चैनल होता है जिसमें सीएल और बाइकार्बोनेट अपोजिट साइड में मूव करते हैं, जिसे एंटीपोर्ट कहते हैं। अब सेम डायरेक्शन वाले का बेस्ट एग्जांपल है ग्लूकोज और सोडियम का चैनल हमारे इंटेस्टाइन में होता है। मैं आपको एक चीज क्लियर बता देता हूं बेटा, इंटेस्टाइन में एक ऐसा चैनल होता है कि ग्लूकोज और सोडियम साथ एब्जॉर्ब होते हैं, बिना सोडियम के ग्लूकोज एब्जॉर्ब नहीं होगा। यही रीजन है कि हम ओआरएस देते हैं बेटा, यही रीजन है हमारे पास कि हम क्या करते हैं, ओआरएस देते हैं। ओआरएस क्यों देते हैं? ओआरएस इसलिए देते हैं बेटा हमारे पास कि ओआरएस के अंदर NaCl है और ग्लूकोज है, बिना Na के ग्लूकोज एब्जॉर्ब नहीं होगा। क्लियर हो गई बात? अच्छा, ये कि आप चीनी का पानी भी दे सकते हैं, चीनी नमक बोलते हैं, सिर्फ चीनी का पानी फायदा नहीं करेगा क्योंकि ग्लूकोज एब्जॉर्ब नहीं होगा। तो हम जो बात कर रहे थे वो यहाँ पे थे।
First is selective, channel selective है, सिंगल चीज के लिए, दो चीज के लिए, पर उसी के लिए है और कोई मूव नहीं करेगा। ठीक हो गई बात। Then is one is inhibition. Channel क्या शो करता है? इनहिबिशन शो करता है। मींस क्या हुआ, मान लो ये चैनल है, दिस इज वन चैनल, इस चैनल पर बाहर से यहां से एक इनहिबिटर आके लग गया, उससे इसकी शेप खराब हो जाएगी। तो एनसीईआरटी लिखती है कि कोई ऐसा केमिकल जो इसको खराब कर दे उसे हम इनहिबिटर कहते हैं। और एनसीईआरटी लिखते हैं inhibitor bind at, at protein side chain. कहां बाइंड कर रहा है? प्रोटीन साइड चेन पे। साइड चेन का मतलब क्या होता है, जब आप अमीनो एसिड की चेन बनाएंगे उसके आर ग्रुप को प्रोटीन साइड चेन कहते हैं। ये वहां बाइंड करता है इनहिबिटर और ये इसकी शेप डिस्ट्रॉय कर देगा। शेप डिस्ट्रॉय करने के बाद ये चैनल काम नहीं करेगा। क्लियर? तो हमने तीन प्रॉपर्टी बताई थी, सिलेक्टिव, सैचुरेशन, इनहिबिशन। दो देख ली हमने, what is selective, what is inhibition. Third देखनी है जिसे हम सैचुरेशन कहेंगे। ध्यान से सुनना जो मैं बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। देखो, मान लो इस एक चैनल से हमारे पास एक सोडियम, ठीक है, दो सेकंड में मूव करता है। ये सोडियम के मॉलिक्यूल है, तो मान लो सोडियम ऐसे गया इसमें से, ठीक है। टोटल कितने चैनल बना रखे हैं मैंने? फोर, ठीक है। अब मैंने क्या किया, पहले इतने सोडियम नहीं थे जितने यहां बना रखे हैं, सोडियम कम थे, मैंने सोडियम इधर बढ़ाए तो अब क्या हुआ, ये एक और गया, तो हमने लिखा फिर दो सोडियम गए, पर टाइम तो मैं दो सेकंड ही लिखूंगा। क्यों दो लिख रहा हूं सुन लो। अभी क्या एक सोडियम दो सेकंड में जा सकता है, ये दोनों काम किए तो दो, एक, एक इससे गया, एक इससे गया, दो सेकंड ही लिखेंगे। तीसरा सोडियम भी जाएगा तो मैं क्या लिखूंगा, दो सेकंड लिखूंगा। क्लियर। फोर्थ सोडियम भी जाएगा, चार चैनल है ना, तो मैं दो सेकंड लिखूंगा। लेकिन अब अगर फिफ्थ सोडियम जाएगा तो मैं क्या लिखूंगा, चार सेकंड। समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? मैं ये कह रहा हूं चैनल सैचुरेट होने का मतलब मेम्ब्रेन पर फिक्स नंबर ऑफ चैनल होते हैं, आप इनकी कंसंट्रेशन बढ़ाते हो, मूवमेंट बढ़ती है, मूवमेंट ऐसे बढ़ेगी। देख रहे हो, पहले एक सोडियम जा रहा था, अब चार सोडियम जा रहे हैं, स्पीड बढ़ गई, लेकिन एक लिमिट तक, क्योंकि चैनल लिमिटेड है। इसे कहते हैं सैचुरेशन आ गई। तो अगर मैं इसका ग्राफ भी आपको प्लॉट करके दिखा दूं तो ये कुछ ऐसा आएगा और मैक्सिमम रेट ये आ गया, चार सोडियम का। उसके बाद ये कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम स्पीड इस मेम्ब्रेन पर कितनी हो गई, चार एन ए दो सेकंड पे जा रहा है। ये मैक्सिमम स्पीड है चैनल्स की। अगर आपको सैचुरेशन ओवरकम करना है, मैं कह रहा हूं और सोडियम ले जाना चाह रहा हूं मैं, चार एन ए दो सेकंड से फास्ट स्पीड चाह रहा हूं, तो मैं क्या करूंगा, नंबर ऑफ चैनल्स बढ़ाऊंगा। तो मैं इसलिए चीज को लिख सकता हूं कि सैचुरेशन क्यों होता है, नंबर ऑफ चैनल्स फिक्स होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको क्या करना है, आपको टू ओवरकम, ओवरकम सैचुरेशन क्या होगा, आप क्या इंक्रीज करो, चैनल इंक्रीज करो। ये बढ़ाने से नहीं होगा। मान लो यहां पे पहले दो तीन एक सोडियम था, ये गया, और बढ़ाए दो गया, और बढ़ाए तीन गया, क्लियर, और बढ़ाए चार गया, ऐसे करके गया हमारे पास। क्लियर है ये चीज? तो इसे हमने सैचुरेशन बोल दिया। ध्यान से सुन लो, इसे हमने क्या बोल दिया, सैचुरेशन बोल दिया। और सैचुरेशन को ओवरकम करने का तरीका क्या है, चैनल बढ़ा दो। यहां एक चैनल और चाहिए बेटा, यहां मुझे एक चैनल और चाहिए तो मेरे पास स्पीड बढ़ जाएगी। ये चैनल बढ़ाओ ना, ये चैनल बढ़ाओ, क्लियर, तो और ज्यादा स्पीड बढ़ेगी। लेकिन आप सेम नंबर ऑफ चैनल से मूवमेंट नहीं कर सकते। और मैक्सिमम स्पीड क्या आएगी, मान लो चार एन ए दो सेकेंड में। ये हो गया हमारे पास चैनल को लेके। क्लियर हो गई बात। अब हम नेक्स्ट बात कर सकते हैं बेटा, आ, एक खास तरह के चैनल्स होते हैं जिनका नाम होता है पोरिन्स। ये रे, ये रे पोरिन्स, है ना, एक खास तरह के चैनल्स होते हैं। तो पोरिन्स क्या होते हैं, मैं लिख रहा हूं। Porins are large size channels, बड़े साइज के कुछ चैनल्स होते हैं। और कहां होते हैं, ऑन आउटर मेम्ब्रेन। ये देख रहे हैं माइटोकॉन्ड्रिया बना हुआ है, ये इसकी आउटर मेम्ब्रेन पर है ना, तो outer membrane of mitochondria and plastid, mitochondria and plastid. इसके अलावा हम लिखेंगे एंड सम बैक्टीरिया, बैक्टीरिया में ग्राम नेगेटिव आएगा, है ना, कुछ बैक्टीरिया में। दूसरी चीज ध्यान से सुने बेटा, दूसरी ये तो हो गया इसके लिए पोरिन्स के लिए। इसके अलावा हमारे पास क्या होता है, कुछ जगह पर ध्यान से सुनेंगे, कुछ जगह पर पानी के हमारे पास बड़े साइज के चैनल होते हैं जिन्हें हम एक्वापोरिन्स कहते हैं, जिन्हें हम क्या नाम देते हैं, एक्वापोरिन्स। मैं लिख रहा हूं इस बात को, ध्यान से सुनो। अब पानी के लिए चैनल होते हैं जिन्हें हम एक्वापोरिन्स कहते हैं, लिख रहा हूं मैं इस बात को। तो हमारे पास क्या होता है बेटा, हमारे पास चैनल होते हैं, चैनल फॉर वाटर मूवमेंट, और वो किसके बने होते हैं, made up of made up of eight type of aquaporins, आठ टाइप की एक्वापोरिन से बने हुए होते हैं। ठीक है, चैनल फॉर वाटर मूवमेंट जो है वो हमारे पास आठ टाइप की एक्वापोरिन से बने हुए होते हैं, आठ टाइप की एक्वापोरिन से बने हुए होते हैं चैनल फॉर वाटर मूवमेंट। मतलब प्रो, एक्वापोरिन्स प्रोटीन है जो पानी का चैनल बनाएँगी और वो आठ टाइप की होती हैं, उनसे एक्वापोरिन्स बने हुए होते हैं। तो ये हमारे पास फैसिलिटेड डिफ्यूजन की कुछ डिटेल जो हमने पढ़ ली। क्लियर, हमने कहा diffusion of any substance membrane के अक्रॉस सॉल्युबिलिटी पे डिपेंड करता है। अगर सॉल्युबल होगा तो सिंपल डिफ्यूजन, नहीं होगा तो उसको चैनल की जरूरत पड़ेगी जिसे हम फैसिलिटेड कहते हैं। उसने बोला हाइड्रोफिलिक मोइटी, मोइटी मतलब अटैचमेंट। क्लियर, ठीक है, क्लियर। हमें स्पेशल प्रोटीन चाहिए, एनर्जी नहीं खर्च होगी, उसे फैसिलिटेड डिफ्यूजन कह रहे हैं। देख रहे हैं ये सैचुरेशन शो कर सकता है और क्या शो कर सकता है, स्पेसिफिक है और इनहिबिशन शो कर सकता है, एसएसआई वाली बात आ गई। ठीक है, क्लियर, सही है। और अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज है ऑलवेज ओपन वाली बात। मतलब क्या होता है बेटा, चैनल्स को कंट्रोल कर सकते हैं हम हार्मोन्स और इलेक्ट्रिकल सिग्नल से। ये मैं आपको आगे बताऊंगा पंप के साथ। पानी के चैनल एक्वापोरिन्स, पोरिन्स देख रहे हैं माइटोकॉन्ड्रिया प्लास्टिड पे प्रेजेंट है, ये चीज आप पढ़ सकते हो। अब हम जाएंगे, ये देखिए antiport symport, symport same direction, antiport opposite, single direction, sorry symport same direction में दो molecule, anti opposite, uniport single molecule. अब हम बात कर रहे हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट। क्लियर, अब हम बात करेंगे एक्टिव ट्रांसपोर्ट की। ध्यान से देखें बेटा, एक्टिव ट्रांसपोर्ट हमारे पास चैनल जैसा ही है पर एक मेजर डिफरेंस है। अब उस प्रोटीन को चैनल ना बोल के पंप बोल देते हैं। ठीक है, क्या बोल देते हैं, पंप। पहले यहां देखो बेटा, यहां पर मान लेते हैं हम कंसंट्रेशन क्या है, यहां हमारे पास कंसंट्रेशन हाई है, हाई कंसंट्रेशन है किसी चीज की, मान लेते हैं दिस इज ग्लूकोज। क्लियर, यहां क्या है, लो कंसंट्रेशन। अगर मुझे लो से हाई की तरफ मूव करना है, लो से हाई, लो से हाई के लिए क्या वर्ड यूज कर सकते हो, सोचो जरा, अगेंस्ट। आप कैसे जा रहे हो, खिलाफ जा रहे हो, अगेंस्ट कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट जा रहे हो। देख रहे हो, अगर यही चैनल होता तो चैनल में आप देखो कैसे जाते, ध्यान से सुनना, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट इधर इधर है की तरफ है, अलोंग इधर है, आप इधर आ रहे हो, तो इसको हम नाम दे देते हैं पंप का। तो what is active transport? Active transport का मतलब है अगर आपको किसी भी सब्सटेंस को, any substance if moving अप हिल। अप हिल का मतलब हुआ, अप हिल क्या होगा बेटा, हाई कंसंट्रेशन टू, सही, नो सॉरी सॉरी उल्टा हो गया, low concentration to high. Low से कहां चले गए, हाई की तरफ, उसको हम कह रहे हैं अप हिल। तो मेरे पास क्या स्पेंड होगी, एनर्जी स्पेंड होगी, बिल्कुल देखना। और एनर्जी स्पेंड होगी किसकी फॉर्म में, इन फॉर्म ऑफ एटीपी। ये कुछ ऐसा है, अगर आपको लो से हाई की तरफ जान-, जाना है, जैसे मान लो हम पानी नीचे से ऊपर ले जाते हैं पानी के वाटर टैंक में, तो वहां पर भी तो यही करते हैं, एनर्जी खर्च करनी पड़ती है। तो ये हो गया। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज ये है बेटा, इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये चैनल है, मान लो अगर मैं कहता हूं ये चैनल है ऐसी चीज और ये पंप है, है दोनों प्रोटीन के, तो बेसिक फीचर सेम रहेंगे। ध्यान से सुनना बेटा, पंप और चैनल के बेसिक फीचर सेम है। देखो एक्टिव ट्रांसपोर्ट का बेसिक फीचर क्या होगा, एक्टिव ट्रांसपोर्ट का बेसिक फीचर क्या है, बेसिक फीचर ये है कि ये पहला तो ये अपहिल है, अपहिल मतलब लो से हाई की तरफ। दूसरा ये एक्टिव है, जब भी हम एक्टिव लिखते हैं तो क्या होगा, एनर्जी स्पेंड होगी। क्या होगी हमारे पास, एनर्जी स्पेंड होगी यहाँ पे। क्लियर है? और ये किसके थ्रू हो रहा है, अकर थ्रू पंप, उस प्रोटीन का पंप है। पंप भी किसका बना हुआ है, प्रोटीन का। किसका बना हुआ है, प्रोटीन का। जब हम यहां पर लिखते हैं कि this pump is made up of protein, तो we have this common feature SSI, मतलब ये भी मुझे एसएसआई शो करेगा। पंप भी क्या होगा, सिलेक्टिव होगा। अगर वो ग्लूकोज का पंप है, सोडियम का पंप है, तो मैग्नीशियम को जाने नहीं देगा। क्लियर हो गई बात? सैचुरेशन शो करेगा। ऐसा नहीं है आप अनलिमिटेड मूव करा सकते हैं स्पीड से अगर आप एटीपी दे दें, ऐसा नहीं। एटीपी तो चाहिए ही, पर ऐसा नहीं है कि आप बहुत स्पीड बढ़ा सकते हैं अनलिमिटेड, आपके पास पंप लिमिटेड है और इनहिबिटर से ये क्या हो सकता है, बाइंड हो सकता है। मेरा कहना यहां पर यह है बेटा कि जैसे मान लो मैं ये चैनल बना देता हूं प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर, ये चैनल है, और मान लो ये मैं पंप बना देता हूं यहां पर ऐसे, ये पंप है। बने दोनों प्रोटीन के हैं, बने दोनों किसके हैं, प्रोटीन के। ये मान लेते हैं पंप है और ये मेरे पास चैनल है। तो चैनल का काम है किसी चीज को हाई कंसंट्रेशन से लो की तरफ मूव करना। पंप का काम है, आप देख सकते हैं, पंप का काम है हमारे पास ये, इधर देखिए, इधर हाई है, देख रहे हैं मैं एरो भले ही दोनों सेम साइड बना रहा हूं पर यहां पर लो कंसंट्रेशन है, और ये देख रहे थे इधर क्या थी, हाई, ऐसा कुछ करना। पर बने दोनों प्रोटीन के हैं, बेसिक फीचर सेम है, बने दोनों किसके हैं, प्रोटीन के। तो होता क्या है कि चैनल और पंप ऐसे बंद भी रह सकते हैं, कोई सिग्नल आएगा तो ओपन होते हैं। इसका मतलब हम ये कह रहे हैं कि both channel and pump controlled हो सकते हैं, बोथ चैनल और पंप को कंट्रोल किया जा सकता है, and pump can be control. और कैसे करते हैं बेटा, कैन बी कंट्रोल्ड, इन्हें कंट्रोल्ड किया जा सकता है। कैसे करेंगे, बाई, कैसे करेंगे बेटा, बाई करेंगे कैसे, सोचो हम करेंगे किसके through, both channel and pump can be controlled by कुछ हार्मोन्स के थ्रू कर सकते हैं, और न्यूरॉन्स पे करेंगे तो इलेक्ट्रिकल सिग्नल आता है। जो बच्चे ड्रॉपर के हों या ट्वेल्थ के हों उन्हें पता है नर्व कंडक्शन में सिग्नल आता है जो सोडियम और पोटेशियम का चैनल खोल देता है, तो सिग्नल्स आ सकते हैं, ठीक है। तो ये डिटेल हो गई हमारे पास पंप की। ये वो सारी चीजें आप पढ़ सकते हो। पंप मॉलिक्यूल अगेंस्ट मूव करा रहा है, ये भी प्रोटीन है, क्लियर, सही है। इसमें भी बेटा प्रोटीन है, एनर्जी यूज कर रहा है, और इसमें भी सैचुरेशन वगैरह होगा। देखो स्पेसिफिक लिखा है, इनहिबिटर लिखा है, क्लियर, ये चीज समझ आ रहा है। और इसमें भी मैक्सिमम रेट पे पहुंच सकता है, मतलब सैचुरेट हो, तो एसएसआई आ गया यहाँ पर, क्लियर। और इनको हम कंट्रोल कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं किससे, आ, किसी बेसिकली हार्मोन से और हमारे पास इलेक्ट्रिकल सिग्नल से, क्लियर है। तो अब हम क्या करेंगे बेटा, आप देख सकते हो अब ये कंपैरिजन है आपके पास आ, तीनों का, चैनल का, पंप का, इनका एक कंपैरिजन है, ठीक है। आप देखिए सिंपल डिफ्यूजन में मेम्ब्रेन प्रोटीन नहीं चाहिए, क्लियर, वो तो मेम्ब्रेन प्रोटीन खाली इन दोनों में चाहिए ना, इसमें चैनल चाहिए, इसमें हमारे को क्या चाहिए बेटा, चैनल चाहिए, और इसमें मुझे पंप चाहिए, ठीक। हाईली सिलेक्टिव, सिंपल डिफ्यूजन जो होगा हाईली सिलेक्टिव होगा नहीं, चैनल और पंप की वजह से ही यस। ट्रांसपोर्ट सैचुरेशन, इसमें सैचुरेशन नहीं होती। अगर आप सिंपल डिफ्यूजन का ग्राफ बनाएं तो ऐसा आएगा, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में इस तरीके का आएगा। अगर मैं दोनों तरफ यहाँ रेट लिख रहा हूं मूवमेंट की, क्लियर? तो ये तो हमेशा बढ़ता ही रहेगा, आप डिफरेंस बढ़ाते जाओ। किसकी बात कर रहा हूं, ये सिंपल डिफ्यूजन का ग्राफ है और ये किसका है, फैसिलिटेटेड का। अपहिल ट्रांसपोर्ट, अपहिल होता है लो कंसंट्रेशन से हाई, तो इन दोनों में तो डाउन हिल है, ये मेरे पास अपहिल है। रिक्वायर्स एनर्जी सिर्फ इसमें और किसी में नहीं। तो ये active transport, facilitated, simple diffusion, एक कंपैरिजन एनसीईआरटी देती है प्रॉपरली, और हमने एक एक पॉइंट को बहुत बढ़िया से पढ़ा है। एक टॉपिक जो हम यहाँ पे बात कर सकते हैं, जो मैंने एडिशनल आपको बताया, that last is हमारे पास साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग है ना, साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग। इसमें क्या होता है, अगर आप ध्यान से देखें, ये सेल है आपके पास और ये वैक्यूल है। वैक्यूल की मेम्ब्रेन को टोनोप्लास्ट कहते हैं। साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग का मतलब साइटोप्लाज्म एनर्जी खर्च करके, क्योंकि बिना एनर्जी के नहीं होगा, ऐसे रोटेट करता है। और रोटेट करने का मेन बेनिफिट है चीजों का डिस्ट्रीब्यूशन, ऐसा कुछ। तो ये जो साइटोप्लाज्म ऐसे रोटेट कर रहा है, इसको कह रहे हैं साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग। और इसमें हमारे पास एनर्जी खर्च होती है, पैसिव नहीं होता है ना, ये एनर्जी खर्च होती है, एक्टिव प्रोसेस है। और इसमें हम क्या करते हैं, रीजन क्या है इसका, डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं सब्सटेंस का। कई बार कुछ ऑर्गेनल को मूव करनी होती है, चीजों को डिस्ट्रीब्यूट करना होता है सेल में, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सब्सटेंस। मतलब ये हुआ कोई भी चीज यहाँ है ज्यादा, इसको यहाँ पहुंचाना है तो साइटोप्लाज्म हमारे पास सर्कुलेट करता है। क्लियर? साइटोप्लाज्म हमारे पास क्या करता है, सर्कुलेट करता है। तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट पढ़ा, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन पढ़ा, सिंपल डिफ्यूजन पढ़ा, और हमने पढ़ा बेटा आपका, आ, साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग। ये शॉर्ट डिस्टेंस को कंप्लीट करता है। नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे हम लोग किसकी, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट और उसके प्रिंसिपल्स की। क्लियर? ठीक है बेटा, thank you.
पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।